हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे बीकानेर के महाराजा रायसिंह, जो कि 2nd grade GK में Rajasthan history का एक टॉपिक है। रायसिंह कौन थे? रायसिंह बीकानेर के राजा कल्याणमल के पुत्र थे और कल्याणमल अकबर की अधीनता स्वीकार करने वाले बीकानेर के प्रथम राजा थे। बीकानेर महाराजा रायसिंह का शासनकाल है पंद्रह सौ चौहत्तर से सोलह सौ बारह। पंद्रह सौ चौहत्तर से सोलह सौ बारह महाराजा रायसिंह का शासनकाल है। कल्याणमल जो इनके पिता थे, अकबर की अधीनता स्वीकार करने वाले बीकानेर के प्रथम राजा थे। रायसिंह का पंद्रह सौ चौहत्तर में राज्यारोहण हुआ था। पंद्रह सौ चौहत्तर में राज्यारोहण हुआ। उपनाम क्या है रायसिंह का? राजपूताने का कर्ण। बीकानेर महाराजा रायसिंह का उपनाम है राजपूताने का कर्ण। और इन्हें ये उपनाम की संज्ञा किसने दी? मुंशी देवी प्रसाद ने महाराजा रायसिंह को राजपूताने का कर्ण कहा। जबकि कलयुग का कर्ण किसे कहा जाता है? राव लूणकरण को। राव लूणकरण को कलयुग का कर्ण कहा जाता है, जबकि राजपूताने का कर्ण है राय सिंह। तो रा रा से याद रखें, राजपूताने का कर्ण राय सिंह। बीकानेर में जूनागढ़ दुर्ग बनवाया पंद्रह सौ चौरानवे में राय सिंह ने। किसकी देखरेख में? मंत्री करमचंद की देखरेख में। और ये मंत्री करमचंद पहले अपन कहाँ पढ़ चुके हैं, याद करिए। ये करमचंद हमने पढ़ा था, महाराणा सांगा का सहयोगी था अजमेर का करमचंद पंवार। तो बीकानेर में जूनागढ़ दुर्ग बनवाया पंद्रह सौ चौरानवे में राय सिंह ने। राय सिंह ने जूनागढ़ में राय सिंह या जूनागढ़ प्रशस्ति लिखवाई। जूनागढ़ प्रशस्ति का लेखक कौन था? जेता मुनि। राय सिंह प्रशस्ति का लेखक था जेता मुनि। और राय सिंह प्रशस्ति में बीकानेर के राठौड़ों का वर्णन है। राय सिंह ने बीकानेर में करणी माता का मंदिर बनवाया, रामदेव जी का मंदिर बनवाया। राय सिंह की रचनाएं कौन कौन सी हैं? बाल बोधिनी की टीका, वेधक वंशावली, ज्योतिष रत्नमाला। राय सिंह की रचना कौन कौन सी है? बाल बोधिनी की टीका, वेधक वंशावली, ज्योतिष रत्नमाला। ये आप याद रखें, आजकल रचनाओं से भी क्वेश्चन आते हैं। अकबर राय सिंह को उसके बाद आगरा ले गए थे। अकबर ने राय सिंह के छोटे भाई पृथ्वीराज सिंह को दरबारी कवि बनाया, जो पीथल नाम से प्रसिद्ध हुए। अकबर ने राय सिंह का जो छोटा भाई था पृथ्वीराज, वो काव्य रचना में निपुण था, इसलिए अकबर ने पृथ्वीराज सिंह को दरबारी कवि बनाया, जो पीथल नाम से प्रसिद्ध हुए। पृथ्वीराज महाराणा प्रताप का प्रशंसक था और इसी ने प्रताप को पुनः प्रेरित किया। हल्दीघाटी युद्ध में जब उन महाराणा प्रताप की हार हुई तब वो निराश हो गए, लेकिन पृथ्वीराज ने अपनी रचनाओं के माध्यम से प्रताप को पुनः प्रेरित किया। तो पीथल नाम से कौन प्रसिद्ध है? पृथ्वीराज सिंह। और पाथल नाम से कौन प्रसिद्ध है? महाराणा प्रताप। पीथल पृथ्वीराज सिंह, पाथल महाराणा प्रताप। महाराणा प्रताप ने अपना प्रियतम हाथी टोडरमल को भेंट किया था। महाराणा प्रताप ने अपना प्रियतम हाथी टोडरमल को भेंट किया था और अकबर ने महाराणा प्रताप से हाथी छीन लिया था। प्रियतम हाथी का नाम क्या था महाराणा प्रताप के? Reet में क्वेश्चन आया था, राम प्रसाद नाम था। फिर महाराणा प्रताप से अकबर ने छीन लिया तो क्या नाम रखा? पीर प्रसाद। और अकबर के हाथी का नाम था हवाई, जबकि मानसिंह के हाथी का नाम क्या था? मर्दाना। ये टॉपिक मानसिंह, आमेर के मानसिंह नाम से मैंने पढ़ा दिया है पहले ही, आप वहां जाकर देख सकते हैं। अकबर ने रायसिंह को जोधपुर का प्रशासक बनाया, जहां रायसिंह तीन वर्ष तक रहे। ये लाइन आप याद रखें कि रायसिंह जोधपुर के प्रबंधक कितने वर्ष तक रहे। अकबर ने रायसिंह को जोधपुर का प्रशासक बनाया, जहां रायसिंह तीन वर्ष तक रहे। रायसिंह ने पंद्रह सौ छिहत्तर में सिरोही के राव सुरतान और जालोर के ताज खां को मुगल अधीनता स्वीकार करवाई तथा सिवाना पर अधिकार किया। तो रायसिंह ने पंद्रह सौ छिहत्तर में किस किसको मुगल अधीनता स्वीकार करवाई? सिरोही के राव सुरतान को। ये याद रखें, पंद्रह सौ छिहत्तर में सिरोही के राव सुरतान और जालोर के ताज खां को मुगल अधीनता स्वीकार करवाई। रायसिंह की सेवा से प्रसन्न होकर अकबर ने रायसिंह का मनसब बढ़ाया तथा पांच परगने जागीर में दिए। रायसिंह की सेवा से प्रसन्न होकर अकबर ने रायसिंह का मनसब बढ़ाया तथा पांच परगने जागीर में दिए। अब रायसिंह ने कौन कौन सी लड़ाइयां लड़ी? कठौली की लड़ाई सबसे पहले रायसिंह ने कठौली की लड़ाई लड़ी इब्राहिम हुसैन मिर्जा के खिलाफ। कठौली की लड़ाई किसके बीच हुई थी? रायसिंह वर्सेज इब्राहिम हुसैन मिर्जा। इसमें रायसिंह की विजय हुई। हुसैन मिर्जा को न्यायिक अभिरक्षा में रखा गया। हुसैन मिर्जा को छुड़ाने के लिए उसके सहयोगी इख्तियारुस मुल्क ने आक्रमण किया था। हुसैन मिर्जा को छुड़ाने के लिए उसके सहयोगी इख्तियारुस मुल्क ने आक्रमण किया था, लेकिन भगवंत दास के इशारे पर हुसैन मिर्जा को मौत के घाट उतार दिया गया। कठौली में इब्राहिम हुसैन मिर्जा का दखल बढ़ रहा था, इसलिए अकबर ने रायसिंह को भेजा और रायसिंह ने हुसैन मिर्जा को पराजित किया और हुसैन मिर्जा को गिरफ्तार कर न्यायिक अभिरक्षा में रखा गया। फिर हुसैन मिर्जा को छुड़ाने के लिए उसका सहयोगी आया इख्तियारुस मुल्क, उसने आक्रमण किया। फिर भगवंत दास के इशारे पर हुसैन मिर्जा को मौत के घाट उतार दिया गया। पंद्रह सौ इक्यासी में मानसिंह की सहायता के लिए एक सैनिक टुकड़ी रायसिंह के नेतृत्व में भी भेजी गई थी। पंद्रह सौ इक्यासी में मानसिंह की सहायता के लिए एक सैनिक टुकड़ी रायसिंह के नेतृत्व में भी भेजी गई थी। बलूचिस्तान के विद्रोही सरदारों का दमन करने के लिए रायसिंह को भेजा गया था। बलूचिस्तान के विद्रोही सरदारों को दमन करने के लिए रायसिंह को भेजा गया।
जब अब्दुल रहीम खान खाना ने कंधार के विद्रोह को दबाने के लिए अकबर से सहायता मांगी तो पंद्रह सौ इक्यानवे में राय सिंह को उसकी सहायता के लिए भेजा गया था। कंधार के विद्रोह को दबाने के लिए अकबर ने सबसे पहले अब्दुल रहीम खान खाना को भेजा। जब अब्दुल रहीम खान खाना ने अकबर से और सेना के लिए सहायता मांगी तो पंद्रह सौ इक्यानवे में राय सिंह को उसकी सहायता के लिए भेजा गया। और राय सिंह का अंतिम अभियान कौन सा था? थट्टा अभियान पंद्रह सौ तिरानवे में। ये अंतिम लड़ाई थी पंद्रह सौ तिरानवे का थट्टा अभियान। बुरहान मुल्क के विरुद्ध दानियाल के पंद्रह सौ तिरानवे के थट्टा अभियान में राय सिंह शामिल था। थट्टा अभियान कब हुआ था? पंद्रह सौ तिरानवे में बुरहान मुल्क के विरुद्ध। राय सिंह की वतन और जागीर में कितने परगने थे? सैतालीस परगने थे। राय सिंह की वतन जागीर में सैतालीस परगने थे। राय सिंह को करमचंद्र वंशोत कीर्तनंग काव्य में राजेंद्र कहा गया है। राय सिंह को करमचंद वंशोत कीर्तनंग काव्य में राजेंद्र कहा गया है। राय सिंह की सोलह सौ बारह में बुरहानपुर में मृत्यु हो गई। कब हुई मृत्यु राय सिंह की? सोलह सौ बारह में बुरहानपुर में मृत्यु हो गई। यह आपका टॉपिक हो गया राय सिंह का कंप्लीट। अब हम कल अगले वीडियो में मेवाड़ के राज सिंह को पढ़ेंगे और उसके बाद मेवाड़ का वंश और मुगल सल्तनत के साथ, दिल्ली सल्तनत के साथ उनके संबंध पढ़ेंगे। तब तक जय हिंद, जय भारत।